बिना किसी डेटा स्टोर के अगर आपकी c partition कुछ इस तरीके से भरती चली जा रही है या भर गई है तो आप उसे कैसे क्लीन कर सकते हो, अपना जो स्पेस है वो वापस पा सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई कोई भी वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। तो चलिए देखते हैं। सो यहाँ पे अगर हम देखें दोस्तों तो मेरे पास एक four seventy five G B की एन वी एम वाली एस एस डी है और जो कि हार्डली से हार्डली अगर मैंने इसमें डेटा स्टोर किया होगा तो वो अराउंड ढाई सौ से तीन सौ जी बी के बीच होगा, तीन सौ से नीचे ही होगा, उससे ऊपर नहीं होगा। और इसके बावजूद भी अभी मेरे पास सिर्फ forty six point eight G B free दिखा रहा है, जबकि ऑलमोस्ट ये होना चाहिए था वन फोर्टी सिक्स से भी ऊपर, यानी डेढ़ सौ जी बी लगभग इसमें फ्री स्पेस होना चाहिए था। बट अगेन दोस्तों सौ जी बी का यहाँ पे मसला है सीधे सीधे, और इसी को हम सॉल्व करेंगे। तो बेसिकली करना क्या है, अगर हम यहाँ पे ओ एस में जाएँ तो यहाँ पे हम इतनी जल्दी कोई फाइल ढूंढ नहीं सकते कि हमारा कौन सा जो फाइल है वो ज़्यादा कंज्यूम कर रहा है। बेसिकली ये एक हिडन तरीका है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे व्यू है ऑप्शन, और यहाँ से हम आ, क्या करेंगे, सॉरी ये वाला ऑप्शन आपको लेना है और यहाँ से आपको सबसे पहले ऑप्टिमाइजेशन सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे डिस्क ऑप्टिमाइजेशन है, आप चाहें तो यहाँ से थोड़ा सा ऑप्टिमाइज़ करके देख लें अपनी डिस्क को, जिससे आपको एक ओवरऑल पता चल जाएगा कि हाँ मेरी डिस्क में कोई दिक्कत तो नहीं है। तो यहाँ पे हमने ऑप्टिमाइज़ कर लिया है, देन क्लोज करना है। और इसके बाद अगर हम यहाँ पे ऑप्शन, ऑप्शन में जाएँ तो यहाँ पे हमारे सामने फोल्डर का ऑप्शन आ जाता है। सिंपली व्यू पे जाना है और यहाँ पे शो हिडन फाइल करना है ताकि हमारी जो हिडन फाइल्स हैं वो शो हो सकें। अभी देखिए कुछ हिडन फाइल्स यहाँ पे आ चुकी हैं और अभी मैं यहाँ पे देखूँ तो मुझे ऐसी पता नहीं चलेगा कि भैया कहाँ पे ज़्यादा स्टोरेज है, क्योंकि यहाँ पे साइज़ तो दिखा नहीं रहा है फोल्डर में, सिर्फ फोल्डर्स दिख रहे हैं। तो उसके लिए क्या करेंगे, सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पे यूजर्स में देख लेंगे कितना डेटा है हमारे पास, तो 55.5 जीबी शो कर रहा है। ओके, तो ये यहाँ पे कुछ मेरा डेटा भी हो सकता है, पर्सनल डॉक्यूमेंट्स या फिर डेस्कटॉप वगैरह का, और बाकी सब प्रोग्राम्स की फाइलें हैं। तो इन फोल्डर में छेड़खानी हम नहीं कर पाएंगे। तो एक तरीका क्या है कि फाइंड करने का, एक तो हम मैनुअली कर सकते हैं, ओके, तो यानी जैसे हम यहाँ पे जाके देख सकते हैं, और एक तरीका है कि हम आपको एक सॉफ्टवेयर के बारे में बताते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। ओके, तो यहाँ पे मैंने वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लिया है। तो यहाँ पे ट्री, यहाँ पे ट्री साइज फ्री नाम का एक मैंने सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड किया है। सिंपली आप इसको ओपन कर लीजिएगा, फ्री है मतलब फ्री वाला वर्जन आप लीजिएगा। और यहाँ से फिर सिर्फ हमको साइज फाइंड करनी है। तो यहाँ पे हमको सबसे पहले सेलेक्ट और डायरेक्टरी करनी है और जिस भी डायरेक्टरी में हमें जाना है, तो यहाँ पे हम दिस पीसी में जाएंगे और यहाँ पे हम इस डायरेक्टरी को सिलेक्ट कर लेंगे और सिलेक्ट फोल्डर पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पे ये हमसे बोल रहा है रीस्टार्ट एट एडमिनिस्ट्रेटर, तो ये आपको करना पड़ेगा। ओके, तो हम यहाँ पे रीस्टार्ट कर देंगे और यस कर देंगे, तो ये वापस रीस्टार्ट होगा और ये सारी डिस्क को एनालाइज करेगा। और यहाँ पे सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि हर एक डेटा जो है, यहाँ पे देखिए कौन कितने जीबी का है, तो वो हमारे पास शो हो रहा है। अभी देखिए यहाँ पे ऊपर से अगर आप नीचे की तरफ चले आए तो यहाँ पे ज़्यादा डेटा हमारा जो है वो नहीं स्टोरेज है, लेकिन यहाँ पे देखिए 132.5 जीबी के समथिंग ये डेटा, एक डेटा नाम से फोल्डर है जो कि 30% जो है स्पेस ले रहा है, ओके, यानी पूरे डिस्क का। तो यहाँ पे जो स्पेस है, अभी ये डेटा नाम का जो फोल्डर है ये मेरा है, यानी इसके अंदर मेरी फाइल्स स्टोर हैं जिसको मैं जानता हूँ, ये दिक्कत नहीं है क्योंकि ये मेरी फाइल्स हैं। बट और यहाँ पे देखिए टू two hundred ten G B का जो डेटा है वो यूज़र में शो कर रहा है, और अभी जब हम यहाँ पे यूज़र में शो कर रहे थे तो यहाँ पे कितना शो कर रहा था, ये देखिए यहाँ पे 55 जी बी शो कर रहा है, ओके। और यहाँ पे कितना शो कर रहा है, यहाँ पे 210 जी बी शो कर रहा है। तो मतलब प्रॉब्लम्स यही है, यानी ये 50% पूरे डिस्क का स्पेस लेके बैठ गया है। तो हम इसको कैसे रिमूव करेंगे, जस्ट यहाँ पे आएंगे तो और एनालाइज हो जाएगा। अब यहाँ पे एक एक फोल्डर से हम पता कर सकते हैं कि हमारा जो फाइल है दिक्कत कहाँ कर रहा है। अब देखिए ये मेरी पर्सनल फाइल में दिक्कत कर रहा है, तो हम यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, और यहाँ पे देखिए ये 76 वाला जो है इसको लेंगे और ऐप डेटा के अंदर जाएंगे और फिर इसको और थोड़ा इन्हेंस करेंगे, लोकल के अंदर जाएंगे और फिर और इन्हेंस करेंगे, और ये टेम्प नाम का एक फोल्डर है जिसके अंदर हमारा ये पूरा का पूरा दिक्कत आ रहा है, ओके। तो यहाँ पे एक फाइल है 114 जीबी की जो पूरा का पूरा स्पेस लेके बैठी है, don't know ये क्या है, तो आइए यहाँ से हम देखते हैं। तो अब हम यहाँ पे, यहाँ से हमें पता चल गया कि हमारा दिक्कत कहाँ से, यानी कहाँ पे वो फाइल जो है वो ज़्यादा स्टोरेज ले रही है, कौन सी ऐसी फाइल है। देन सिंपली यूज़र में जाएंगे हम, यहाँ पे और अपना उसमें जाएंगे और यहाँ पे हम ऐप डेटा में जाएंगे, देन लोकल में जाएंगे क्योंकि हमें पता चल गया है कि वो कहाँ पे है, और यहाँ पे सिंपली टेम्प में जाएंगे, ओके। टेम्प में जाने के बाद वापस आते हैं और यहाँ पे देख लेते हैं किस नाम से वो फोल्डर है। तो यहाँ पे इस नाम से फोल्डर देखिए, यहाँ पे ये पूरा का पूरा एक फोल्डर है मेरे ख्याल से, और यहाँ पे जिसके अंदर four hundred, four thousand eight hundred fifty one files stored हैं, और ये सारा लेके बैठी हैं दोस्तों आपका पूरा का पूरा data, I mean sorry storage, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऐसे देख नहीं सकते, टेम्प का मतलब हम पूरा भी क्लीन कर सकते हैं, तो हमारे पास कोई दिक्कत नहीं होने वाली। तो एक हम अदर सॉफ्टवेयर यूज करेंगे, और चाहे तो हम यहाँ से सिंपली इस फोल्डर को सिलेक्ट करें और डिलीट कर दें, बट हम ऐसा नहीं करेंगे, हम एक अदर सॉफ्टवेयर यूज करेंगे। और बेसिकली जितने भी सॉफ्टवेयर मैं बताऊंगा वो फ्री हैं, इसमें आपको कोई पैसा नहीं देना, बिल्कुल फ्री है। तो अब हम क्या करेंगे, सिंपली हम जाएंगे, एक सॉफ्टवेयर और है मेरे पास, तो यहाँ पे एक ब्लीच बिट नाम से एक मैंने सॉफ्टवेयर है इसको डाउनलोड किया है, लिंक मैं दोनों के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। देन सिंपली हमें क्या करना है कि यहाँ पे हमें शिफ्ट फोल्डर नाम से एक ऑप्शन मिलेगा और यहाँ से हमें सेम जो लोकेशन है जो इसको दे देनी है। सिंपली हम यूज़र में जाएंगे और अपने फाइल्स में जाएंगे और यहाँ पे ऐप डेटा और यहाँ पे local and then head over to the temp folder, okay. तो यहाँ पे ये टेम्प फोल्डर मैं पूरा का पूरा ऐसे सिलेक्ट कर लूँगा और अब ये बता रहा है are you sure you want to permanently delete this file. तो बिल्कुल मैं श्योर हूँ क्योंकि टेम्पलेट जितने भी इसके अंदर फोल्डर्स बने फाइल्स हैं वो सबको मैं डिलीट कर दूंगा। तो सिंपली हम डिलीट पे क्लिक करेंगे और ये थोड़ा एनालाइज करेगा, तो वेट करते हैं ये सब कुछ डिलीट करेगा यानी परमानेंटली, और आपका स्टोरेज काफ़ी ज़्यादा क्लीन कर देगा। तो अभी हम वेट करते हैं जब तक ये प्रोग्राम अपना कुछ दिखा नहीं देता है, ओके।
ओके सो गाइज़ यहाँ पे अराउंड 122.87 जीबी जो है वो फ्री स्पेस हो चुका है मेरे इस पार्टीशन में। तो लेट्स देखते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पे स्टोरेज जो है वो क्लीन हुआ है। तो यहाँ पे इसने बता दिया है कि एक सौ बाईस जी बी समथिंग जो है वो क्लीन हो चुका है। तो इसे हम जस्ट डिलीट करते हैं और यहाँ पे हम वापस आते हैं अपने दिस पीसी वाले ऑप्शन पे और <laughs> यहाँ पे आप देखिए दोस्तों कि डेढ़ सौ से भी ऊपर जो है वन फिफ्टी नाइन जी बी हमारा जो है वो डिस्क फ्री हो चुकी है। ये दोस्तों बहुत ही एक अच्छा तरीका है अगर आप c partition को बहुत ही ईजिली तरीके से क्लीन करना चाहते हो विदाउट कोई अदर फाइल को छेड़े। तो आई होप दोस्तों कि वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और अगर आपको ये दोनों सॉफ्टवेयर चाहिए जिनका मैंने हेल्प लिया है स्टोरेज को क्लीन करने के लिए, तो वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, मैं वहाँ पर लिंक दे दूँगा। तो ऐसी videos के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर लीजिए, इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए और फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।